सभी को जय हिंद। मैं नितिन निकोडे स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने YouTube channel mission NCC the way of success में। तो आप में से बहुत सारे कैडेट्स है जो 11 फरवरी 2024 को वो NCC B certificate का एग्जाम देने वाले हैं। तो आप सभी कैडेट्स को मैं आज पांच सिंपल ऐसे क्वेश्चन मैं आपको आपके सामने लेकर आया हूं। अगर आप इस क्वेश्चंस को अच्छी तरीके से ध्यान में रखते हो तो डेफिनेटली आप सभी कैडेट्स अपने आने वाले एग्जाम में पास हो सकते हो अच्छे ग्रेड से। ओके, तो ये पांच गलतियां जो आप सभी कैडेट्स को नहीं करनी है और ये पांच ऐसे सवाल है जो आप सभी कैडेट्स को पता होते हुए भी आप जो है वो इसके ऊपर आप इग्नोर करते हो, तो वो क्या गलतियां है, वो क्या क्वेश्चन है जो हम सभी को याद रखना है, वो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को सिंपल तरीके से बताने वाला हूं। तो बच्चों, पहला सवाल है सभी कैडेट्स के दिमाग में कि सर NCC B certificate का जो पेपर है वो कैसे होगा, या रिटर्न होगा या एमसीक्यू होगा। तो बच्चों हमेशा याद रखना आपका जो पेपर है वो एमसीक्यू बेस्ड होगा, मतलब आपका पेपर इस तरीके के ओएमआर शीट पर होगा। आपको एक क्वेश्चन पेपर अलग से दिया जाएगा और एक आपको ओएमआर शीट दी जाएगी और ओएमआर शीट पर जो है आपका जो भी क्वेश्चन का आंसर सही होता है उस क्वेश्चन के नंबर के सामने एबीसीडी के ऊपर आपको यहाँ पे गोल करना पड़ेगा, इसको सर्कल करना पड़ेगा, अच्छी तरीके से गोल भरना पड़ेगा। ओके, इस तरीके से आपकी ओएमआर शीट होगी, ये भी याद रखना, ठीक है। और जितने भी सी वाले बच्चे हैं आपका पेपर जो है वो रिटर्न होगा सी वालों का, और जो बी वाले बच्चे और ए वाले बच्चे उनका पेपर एमसीक्यू होगा, इस बात को याद रखना, ये हंड्रेड परसेंट कंफर्म है। अब कोई भी डाउट अपने दिमाग में मत रखना। दूसरा क्वेश्चन बच्चों, NCC B certificate का एग्जाम कितने मार्क्स का होता है? तो बच्चा याद रखना जो बी सर्टिफिकेट का पेपर है बच्चा टोटल 500 मार्क का होता है बच्चा। इनमें से जो लिखित पेपर होता है आपका वो 350 मार्क का होगा और प्रैक्टिकल का जो पेपर है बच्चा वो 150 मार्क का होगा। याद रखना प्रैक्टिकल 150 मार्क, लिखित 100 लिखित जो है वो 350 मार्क। अब ये लिखित पेपर को सॉल्व करने के लिए आप सभी के पास तीन घंटे का समय होगा। कितना? तो तीन घंटे का बच्चों आपको टाइमिंग मिल रहा है पेपर को सॉल्व करने के लिए, याद रखना तीन घंटे का समय है। और टोटल पेपर कितने का होगा? 500 नंबर का। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, वो है बी सर्टिफिकेट की परीक्षा में टोटल कितने प्रश्न होंगे? तो बच्चा बी सर्टिफिकेट की परीक्षा में टोटल 175 क्वेश्चन होंगे बच्चा, 175। अब इसमें से जो कॉमन सब्जेक्ट में जो है वो 120 प्रश्न होंगे और स्पेशल सब्जेक्ट में जो है वो पचपन प्रश्न होंगे। टोटल मिलाकर के आपके पेपर में जो है 175 क्वेश्चन होंगे और एक क्वेश्चन बच्चा दो मार्क्स का होगा, इस बात को याद रखना। एक क्वेश्चन दो मार्क्स का होगा, दो नंबर का एक क्वेश्चन है, इसलिए किसी भी क्वेश्चन को खाली नहीं छोड़ना है। टोटल मिलाकर के आपका क्या होगा बच्चा, ये ये होगा आपका पास तीन सौ पचास नंबर का पेपर और आपको मिलेगा यहाँ पे तीन घंटे का समय पेपर को सॉल्व करने के लिए और एक सौ पचहत्तर प्रश्न के ऊपर आपको गोल करना पड़ेगा, उन क्वेश्चन को भरना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है, NCC B certificate की परीक्षा में कितने सेक्शन में हमें पास होना पड़ता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो बच्चा NCC B certificate की परीक्षा में हमें चार सेक्शन मिल जाते हैं। एक तो है ड्रिल। अब ड्रिल में जो है वो इस बार जो है आपसे लिखित में क्वेश्चन नहीं आएंगे, ठीक है। आपको इस बार ड्रिल में जो है वो प्रैक्टिकल में जो है आपको पास होना पड़ेगा बच्चों, प्रैक्टिकल के सेक्शन में। ओके, उसके बाद में पार्ट टू आता है आपका वेपन ट्रेनिंग। वेपन ट्रेनिंग में आपको पास होना पड़ेगा। पार्ट थ्री आपका मिसलेनियस और पार्ट फोर है बच्चा स्पेशल सब्जेक्ट। ये चार पार्ट है जहां पे आप सभी को 50% नंबर जो है बच्चा स्कोर करने पड़ेंगे। 50% जो है आपको मैक्सिमम नंबर यहाँ पे स्कोर करने पड़ेंगे मिनिमम। ओके, तो यहाँ पे मैंने आपको बता दिया ये चार पार्ट है, इन चारों पार्ट की तरफ आपका ध्यान होना चाहिए। नेक्स्ट अगला है बच्चा, क्या एनसीसी पेपर में नेगेटिव मार्किंग होगा? ज्यादा से ज्यादा बच्चों का ये सवाल होता है कि पेपर क्या नेगेटिव मार्किंग के ऊपर होगा? तो बच्चा नेगेटिव मार्किंग के ऊपर नहीं होगा, क्योंकि एक्चुअल में यहाँ पे जो रीजन होगा बच्चों वो ये है, नेगेटिव पेपर आपका बिल्कुल भी नहीं होगा। ओके, तो क्योंकि आ, इस बार जो पेपर होंगे वो नेगेटिव मार्किंग वाले नहीं है। सिर्फ आपको क्या करना है, सभी जितने भी क्वेश्चन होंगे उन सभी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। तो कोई भी क्वेश्चन खाली मत छोड़ना, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। अगर क्वेश्चन खाली छोड़ोगे तो आपको नंबर नहीं मिलेगा। इसलिए बच्चा आप सभी को सभी सवालों को हल करना है, सभी सवालों को सॉल्व करना है, इस बात को याद रखना, नो नेगेटिव मार्किंग। ओके, तो उसी के साथ साथ अब बहुत सारे बच्चों का एग्जाम तो आने वाला है, उनके पास समय कम बचा है पेपर को सॉल्व करने के लिए, प्रैक्टिस करने के लिए। तो अब उनका भी सपना है कि वो आने वाले एग्जाम में ए ग्रेड लेना चाहते हैं, लेकिन उनकी पढ़ाई नहीं हो चुकी है, तो मैं उनको रिकमेंड करता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओके भैया NCC B EXAM में कितने नंबर पर ग्रेडिंग मिलती है? तो बच्चा अगर आपको ए ग्रेडिंग में पास होना है तो आपको 350 प्लस नंबर लाने पड़ेंगे, बी ग्रेडिंग के लिए 275 प्लस नंबर लाने पड़ेंगे, सी ग्रेडिंग के लिए 165 प्लस नंबर लाने पड़ेंगे, तब जाके बच्चा आपकी ग्रेडिंग बनेगी। ये कितने में से, 500 में से जो है आपको इतने इतने नंबर स्कोर करना पड़ेगा, तब जाके आपकी ग्रेडिंग अच्छी बनेगी। अब आप में से बहुत सारे बच्चे आने वाले एग्जाम में ए ग्रेड लेना चाहते हैं, जिनकी पढ़ाई बिल्कुल भी नहीं हुई है, उन सभी के लिए MISSION NCC ने एक सी सर्टिफिकेट का भी कोर्स लाया है। उसी के साथ साथ जो बी वाले बच्चे हैं उनके लिए भी एक कोर्स लेकर आया है। तो बी और सी सर्टिफिकेट के कोर्स में आपको टोटल 10 क्वेश्चन पेपर, उनके 10 आंसर शीट, दो प्रैक्टिकल के पेपर, 16 टॉपिक्स के नोट्स। बच्चा जो न्यू सिलेबस आया है ना आपका, उसके भी नोट्स आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं, उनके क्विज और उनके क्वेश्चन बैंक लगभग 40 से भी ज्यादा के पीडीएफ मिलेंगे सिर्फ 199 में। अगर आप बी वाले कैडेट हो तो अब भी ले सकते हो, सी वाले कैडेट हो तो उनके लिए भी है। बी वालों के लिए एमसीक्यू वाला होगा, सी वालों के लिए लिखित वाला होगा, इस बात को भी याद रखना बच्चों। बी और सी दोनों भी कैडेट्स के लिए अवेलेबल है। उसी के साथ साथ अगर आप इस कोर्स को लेना चाहते हो तो यहाँ पे मेरा व्हाट्सएप नंबर आपको देखने को मिल जाएगा, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है। इसके ऊपर आपको हाई MISSION NCC एक मैसेज करना है। जैसे ही मैसेज करोगे हाई MISSION NCC, उसके बाद आपको पेमेंट का ऑप्शन आएगा, फोन पे, गूगल पे, पेटीएम, भीम पे है। इसके द्वारा पेमेंट करके आप सभी को एक स्क्रीनशॉट भेजना है और जैसे आपका स्क्रीनशॉट मुझे मिल जाएगा तो ये सारे 40 पीडीएफ आपके व्हाट्सएप पर आएंगे। तो बी वाले बच्चों की फीस है वन नाइनटी नाइन रुपीज, सी वाले बच्चों की फीस है वन नाइनटी नाइन। पेपर आपको हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों भी लैंग्वेज में मिल जाएंगे। आर्मी, नेवी और एयरफोर्स इन तीनों विंग के लिए है, याद रखना, ठीक है। तो अपने लिए पीडीएफ अभी ऑर्डर करो, अपनी तैयारी अभी शुरू करो और अपने आने वाले एग्जाम में ए ग्रेड से पास हो जाओ। तो सभी बच्चों को ऑल द बेस्ट। यहाँ पे नंबर है मेरा, इस नंबर पे कॉल भी कर सकते हो। ओके, तो सभी को all the best, thank you, जय हिंद।